मूवी अपडेट्स में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि पहले हम सबको जानकारी थी कि John Abraham की फिल्म Attack गणतंत्र दिवस 2022 के आसपास रिलीज होगी। अफसोस की बात है कि ओमिक्रॉन संस्करण के तेज़ी से प्रसार के कारण देश कोविड 19 की तीसरी लहर से बह गया था। नतीजतन दिसंबर के अंत और जनवरी 2022 में रिलीज होने वाली सभी फिल्मों को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया। इसमें सिर्फ Attack ही नहीं बल्कि जर्सी, आरआरआर, राधे श्याम और पृथ्वीराज जैसी फिल्मों भी शामिल थीं। निर्माता 25 फरवरी 2022 को Attack को रिलीज करने पर विचार कर रहे हैं। हालांकि दिल्ली में सिनेमाघरों के खुलने और हरियाणा के बड़े केंद्रों और अधिकांश महत्वपूर्ण राज्यों में रात के कर्फ्यू हटाए जाने के अधीन होगा। यह बहुत स्पष्ट है कि अब तीसरी लहर पिछली दो तरंगों की तुलना में हल्की और छोटी हो गई है। अस्पताल में भर्ती होने की दर बहुत कम रही है और अब ज़्यादातर शहरों में मामलों में गिरावट आ रही है। नतीजतन यह उम्मीद की जाती है कि फरवरी में अधिकांश राज्य प्रतिबंधों में ढील देंगे। Attack के निर्माताओं को लगता है कि 25 फरवरी रिलीज़ के लिए एक आदर्श समय होगा, क्योंकि तब तक रात का कर्फ्यू अतीत की बात हो गई होगी और उम्मीद है ज़्यादातर राज्य 100% ऑक्यूपेंसी पर काम कर रहे होंगे। टीजर को अच्छा रिस्पांस मिला है और ट्रेडर्स को लगता है कि इसे बॉक्स ऑफिस पर खासकर मास मार्केट में काम करने का मौका मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे वीडियोस और बनाएं और आप तक फिल्मी अपडेट्स पहुंचते रहे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं राज रंजन आपका प्रस्तुतकर्ता सभी प्रशंसकों और दर्शकों को उनके बिना शर्त प्यार के लिए तहे दिल से धन्यवाद करता हूं।